तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको सबसे पहले प्रूफ दिखा रहा हूँ। मुझे यहाँ पे पैसों की इमरजेंसी थी और अभी अभी मैंने एक loan app से लोन को ट्राई किया है और जहाँ से देख सकते हैं मुझे चार हज़ार रुपये का लोन अप्रूव कर दिया गया है। दोस्तों मैंने इस लोन को सिर्फ और सिर्फ Aadhaar card and PAN card से ही अप्लाई किया है। इस लोन को लेने के लिए ना ही मुझे कोई बैंक स्टेटमेंट देना पड़ा और ना ही कोई हम income proof दिए हैं। तो दोस्तों ऐसे ही दोस्तों अगर आपको भी स्मॉल लोन अमाउंट की रिक्वायरमेंट है, आप भी छोटा अमाउंट का लोन पाना चाहते हैं, वो भी बिना किसी झंझट, बिना किसी पेपर वर्क के, ओनली अपने आधार केवाईसी बेसिस पर, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस loan app के बारे में कि कैसे आपको इस loan app से हज़ार रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये या फिर दस हज़ार रुपये का लोन आप तुरंत कैसे ले सकते हैं। तो अगर आपको भी ऐसे ही छोटे स्मॉल अमाउंट का लोन चाहिए तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, लोन लेके दिखाएंगे वो विथ प्रूफ के साथ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो दोस्तों इस loan app से लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको इस loan app को अपने मोबाइल में डाउनलोड करना होगा। इस loan app का Download Link आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और comment बॉक्स में मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप इस loan app को डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप इसमें लोन अप्लाई करेंगे, स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताएंगे और साथ ही साथ वो अप्रूवल लोन अमाउंट को अपने बैंक में कैसे ट्रांसफर करेंगे, सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। और साथ ही दोस्तों वीडियो के एंड में मैं आपको इस loan app का नाम भी बता दूंगा, आप चाहे तो गूगल प्ले स्टोर से भी इस loan app को डाउनलोड कर पाएंगे। तो जैसे ही दोस्तों आप इस loan app को डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो इस प्रकार आपके सामने फर्स्ट इंटरफेस शो हो जाएगा। इस loan app से लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको इसमें रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए आप इंटर मोबाइल नंबर में अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। अब दोस्तों मोबाइल नंबर डाल देने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट बटन दिख रहा है, आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही मोबाइल नंबर डाल के सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे आपका मोबाइल नंबर वेरीफाइड किया जाएगा। आपको कुछ सेकंड वेट करने हैं। आप जो मोबाइल नंबर दिए उस पर छह अंक का ओटीपी जाएगा और वो ओटीपी ऑटो रीडिंग यहाँ पे हो जाएगा। देख सकते हैं मेरा ओटीपी ऑटो रीडिंग हो गया है। अब आपको कुछ सेकंड वेट करना है। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जैसे आपका मोबाइल नंबर वेरीफाइड हो जाएगा, आपके सामने लोन अप्लाई करने का फर्स्ट स्टेप आ जाएगा। फर्स्ट स्टेप में सबसे पहले आपको अपना डिटेल्स फिलअप करना है, तो आप अपना डिटेल्स फिलअप करेंगे। जैसे कि फर्स्ट नेम आप पहले फिलअप करेंगे, लास्ट नेम फिलअप करेंगे, इसके बाद आप अपना मदर फुल नेम फिलअप करेंगे, अपना एक पर्सनल ईमेल एड्रेस फिलअप करेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे फिलअप करेंगे। आपको date of birth Aadhaar card and PAN card जो उसमें सेम है वही डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे फिलअप करना है। इसके बाद आप अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, आप मेल है या फिर फीमेल है। इसके बाद आपको कंपनी कोड प्रोमो कोड का ऑप्शन दिख रहा है, तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो दे सकते हैं, नहीं तो इसको छोड़ देंगे। इसके बाद नीचे आप प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप अपना बेसिक डिटेल फिलअप करके प्रोसीड करेंगे, देख सकते हैं ये डायरेक्ट आपको केवाईसी के स्टेप पे लेकर आएगा। अब आपको केवाईसी कंप्लीट करना होगा, तो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पे एरो बटन दिख रहा है, आप इस एरो बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप एरो बटन पे क्लिक करेंगे ये डायरेक्ट आपको डिजी लॉकर के पेज पे लेके आएगा, जहां से आपको आधार को वेरीफाइड करना है। तो आप अपना आधार कार्ड का नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद दोस्तों सेम कैप्चा कोड को आप कैप्चा बॉक्स में डालेंगे, देन कंटिन्यू करेंगे। अब आधार नंबर फिलअप करके जैसे ही कंटिन्यू करेंगे, आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर छः अंक का ओटीपी जाएगा, आप उस ओटीपी को फिलअप करेंगे, देन नीचे कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब आधार ओटीपी को जैसे आप वेरीफाई कर लेंगे, आपको अलाउ और डेनी का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको अलाउ ऑप्शन पे क्लिक करना है ताकि डिजी लॉकर आपके डॉक्यूमेंट डिटेल्स को इस loan app के साथ शेयर कर पाए। तो आपको अलाउ ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप अलाउ ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, देख सकते हैं आपका आधार डिटेल्स वेरीफाइड हो जाएगा और आपका आधार केवाईसी सक्सेसफुल यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको पाँच से छः सेकंड वेट करने ही ये आपको नेक्स्ट स्टेप पे रिडायरेक्ट करेगा। अब दोस्तों देख सकते हैं आधार केवाईसी जैसे आप कंप्लीट कर लेंगे, अब आपको अपना एक सेल्फी अपलोड करना होगा। आपका फ्रंट कैमरा ओपन हो जाएगा। सिंपली आपको इस सर्कल पे अपने फेस सेल्फी को कैप्चर करना है। सेल्फी को कैप्चर करने के लिए आप नीचे कैमरा बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपका सेल्फी कैप्चर हो चुका है। अब आपको नीचे कंटिन्यू ऑप्शन दिख रहा है, आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप सेल्फी को अपलोड कर देंगे, आपका सेल्फी सक्सेसफुली वेरीफाइड हो जाएगा। तो जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आधार डिटेल्स पहले ही वेरीफाइड हो गया है और यहाँ पे सेल्फी भी वेरीफाइड हो गया है। अब नीचे आपको प्रोसीड ऑप्शन दिख रहा है, प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे आप प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब आपको पैन डिटेल्स वेरीफाइड करना है। तो सिंपल आप अपना पैन कार्ड का नंबर फिलअप करेंगे, देन नीचे आप प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब पैन कार्ड नंबर फिलअप करके जैसे प्रोसीड करेंगे, अब आपको यहाँ पे इनकम डिटेल्स देना है। तो सबसे पहले आपको एम्प्लॉयमेंट स्टेटस सेलेक्ट करना है। आप करते क्या है, अगर आप एक सैलरीड पर्सन है, आप जॉब करते हैं, आपको मंथली सैलरी रिसीव होता है तो आप सैलरीड सेलेक्ट करेंगे। अगर आप अपना काम खुद का बिजनेस चलाते हैं तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको अपना पर्सनल एनुअल इनकम सेलेक्ट करना है कि आपका सालाना कितना इनकम हुआ है, आप सालाना कितना इनकम कर लेते हैं उसको आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। देन नीचे प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नीचे आप जैसे आप प्रोसीड करते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेसफुली आपका लोन अप्रूव कर दिया जाएगा। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, हम फर्स्ट टाइम जब लोन अप्लाई किए थे हमें चार हज़ार रुपये का लोन अप्रूव किया गया था, लेकिन अभी हम जिनका लोन अप्लाई किए हैं उनको यहाँ पे सात हज़ार रुपये का लोन अप्रूव किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको लोन अमाउंट मिलता है ये आपके क्रेडिट हिस्ट्री पे डिपेंड होता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये का लोन यहाँ पे आसानी से मिल जाता है। अगर आपका सिबिल खराब भी है तो भी आपको यहाँ से कुछ ना कुछ अमाउंट का लोन मिल ही जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो लोन है वो अप्रूव हो गया है। अब सिंपल इस लोन को लेने के लिए नीचे आपको टर्म और कंडीशन के चेकबॉक्स पे टिक मार्क लगाना है। इसके बाद आप एक्सेप्ट ऑफर पे क्लिक करेंगे। जैसे आप एक्सेप्ट ऑफर पे क्लिक करेंगे, अब आपको एक ट्रांजैक्शन सिक्योरिटी पिन क्रिएट करना होगा ताकि जब आप अपने लोन अमाउंट को बैंक में ट्रांसफर करेंगे तो आपको इस पिन की जरूरत होगी। तो जो भी आप पिन रखना चाहते हैं उसको आप फिलअप करेंगे, पिन को दोबारा फिलअप करेंगे, देन नीचे सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप ट्रांजैक्शन सिक्योरिटी पिन सेटअप कर लेंगे, लोन लिमिट सक्सेसफुली एक्टिवेट हो जाएगा।
आपका
अब आप अपने लोन लिमिट को बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं। बैंक में ट्रांसफर करने के लिए आपको बैंक ट्रांसफर का ऑप्शन दिख रहा है, बैंक ट्रांसफर पे क्लिक करेंगे। जैसे ही बैंक ट्रांसफर पे क्लिक करेंगे आपको बैंक डिटेल्स देना होगा। तो आप अपना बैंक का एफसी कोड फिलअप करेंगे, बैंक अकाउंट नंबर फिलअप करेंगे, बैंक अकाउंट नंबर को दोबारा फिलअप करेंगे, अकाउंट होल्डर नेम यानी जो आपके बैंक अकाउंट में नाम है उसको फिलअप करेंगे, अकाउंट टाइप सेलेक्ट करेंगे, देन नीचे कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। बैंक डिटेल्स को जैसे ही ऐड कर लेंगे उसके बाद आप अपने लोन लिमिट को अपनी मर्जी के हिसाब से बैंक में ले सकते हैं। ये नहीं कि जितना आपको अप्रूव किया गया है वही सारा अमाउंट आपको एक ही बार में ट्रांसफर करना होगा। अगर आपको मान लीजिए सात हज़ार रुपये का लोन अप्रूव किया गया है तो आप अपनी मर्जी के हिसाब से उसको अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं। हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, जितना भी आप निकालना चाहते हैं वैसा आप पैसे को निकाल सकते हैं। और चाहते हैं एक बार में पैसे को निकालना तो आप एक बार में भी निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस loan app से लोन ले सकते हैं। जैसा आपने देखा यहाँ पे हम without income proof के, विदाउट बैंक स्टेटमेंट के लोन अप्लाई और सक्सेसफुली लोन अप्रूव भी हो गया है और साथ ही लोन को हम अपने बैंक में ट्रांसफर भी कर सकते हैं।
की है।
अब चलिए हम जानते हैं इस loan app का नाम क्या है, इसको आपको कैसे डाउनलोड करना है।
तो दोस्तों इस loan app का नाम है रिंग। दोस्तों रिंग एक बहुत ही बेस्ट loan app है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसकी डाउनलोडिंग की बात करें तो वन करोड़ प्लस लोगों ने इस loan app को डाउनलोड किया है और इस loan app से लोन ली है। और साथ ही साथ यहाँ पे रेटिंग की बात करें तो 4.2 इसका रेटिंग रेट है। अब रही बात इसको आप कैसे डाउनलोड करेंगे, तो डाउनलोड आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक या फिर comment बॉक्स में दिए हुए लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप अपने मोबाइल में डायरेक्टली गूगल प्ले स्टोर में रिंग लिख के आप रिंग loan app को डाउनलोड कर सकते हैं।
आके।
तो जैसा मैंने आपको जो लोन अप्लाई करने का प्रोसेस है वो मैंने आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताया है। अगर आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है वीडियो के नीचे comment कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।